हेलो क्यूरियस माइंड्स आजकल आपको सितंबर एंड और अक्टूबर महीने में जब बारिश का सीज़न India में ख़त्म होने आ रहा होता है तो बहुत सारे dragonflies आपको देखने मिलते हैं। आपने भी नोटिस किया होगा कोस्टल एरियाज कोस्टल सिटीज़ में, जैसे कि मुंबई, मैंगलोर में और बाकी बहुत सारी जगहों पर। ये जो होर्ड्स ऑफ dragonflies हमको दिखाई देते हैं, ये एक बहुत ही ख़ास स्पीसीज़ है। ये देखिए, ये उसी स्पीसीज़ का एक मेल स्पेसिमेन है। आप किसी भी कंक्लूजन पे पहुँचे इसे, इसके पहले मैं ये आपको बता दूँ कि ये ना तो ये जो मैंने इंसेक्ट पकड़ा है ये इंजर्ड है, ना ही इसको किसी भी तरीके का कोई नुकसान पहुँचा है। एक ओपन बॉक्स में मैंने रखा है जिसका लिड ओपन है और ये सिर्फ मरने की यहाँ पर एक्टिंग कर रहा है। तो आइए हम इस इंसेक्ट को और ये जो मेल स्पेसिमेन है इसको और भी ज़्यादा नज़दीक से देखें और इनकी बॉडी को समझें। सबसे पहले तो मैं ये इंसेक्ट के बारे में बता दूँ, ये जो स्पीसीज़ है dragonfly की, ये बहुत ही ज़्यादा ख़ास है। और ख़ास इसलिए है कि ये इंसेक्ट वर्ल्ड में, यहाँ तक कि एनिमल वर्ल्ड में बहुत most prolific long distance traveller के तौर पर देखे जाते हैं। यानी कि दुनिया में, प्राणियों में ये सबसे ज़्यादा दूरी तक यात्रा करने वाले insects हैं। और ये अठारह हज़ार से लेकर के चौदह हज़ार से अठारह हज़ार तक की किलोमीटर तक की दूरी नापते हैं, जो कि एक बहुत ही एक्स्ट्राऑर्डिनरी फीट है इनकी हाइट को अगर हम लोग देखें तो, इनकी साइज़ को हम लोग देखें तो। और ये जो रिसर्च सामने आई है, ये Rutgers University-Newark नाम की एक यूनिवर्सिटी है, वहाँ के साइंटिस्ट ने ये, बायोलॉजिस्ट ने ये स्टडी निकाली है, जिसमें उन्होंने कहा है कि इसका जो एविडेंस है हमको इनके जीन्स में मिलता है, समान जीन्स में मिलता है, जो कि क्योंकि ये स्पीसीज़ जो है dragonfly की, जिसको, जिसका नाम है Pantala flavescens, ये दुनिया भर में कई देशों में पाया जाता है, जैसे कि Texas, eastern Canada, Japan, Korea, India, South America, इतने सारे विविध देशों में पाया जाता है, लॉन्ग, इतनी सारी दूरी वाले देशों में पाया जाता है। फिर भी इनका जो जेनेटिक प्रोफाइल है, जेनेटिक, वो बहुत ही सिमिलर है। इतना सिमिलर है कि इसका एक ही explanation हो सकता है कि ये insects, ये जो dragonflies की स्पीसीज़ है, किसी तरीके से इतनी लंबी लंबी दूरी यात्रा करती है इनके स्मॉल साइज़ के बावजूद, और आपस में breeding होती है इनमें, और एक common world wide gene pool तैयार हुआ है, जो कि इम्पॉसिबल होता अगर ये आपस में intermingle ना करते।
और ऐसा पहली बार हो रहा है रिसर्च में कि जीन्स को लेकर के इनके ट्रैवल को स्टडी किया जा रहा है इन यूनिवर्सिटी के बायोलॉजिस्ट द्वारा। अगर हम देखें कि नॉर्थ अमेरिकन पेंटाला अगर सिर्फ नॉर्थ अमेरिकन पेंटाला से ब्रेड कर, ब्रीड करते या फिर Japanese Pantala सिर्फ Japanese Pantala से ब्रीड करते तो हमको इतनी ज़्यादा उनमें डिफरेंस देखने मिलता है, उनके वर्ल्ड वाइड जेनेटिक पूल में बहुत ज़्यादा डिफरेंस देखने मिलता। लेकिन ऐसा हमको कुछ देखने नहीं मिलता। इनके दुनिया भर में जितनी स्पीसीज है उनकी जेनेटिक पूल प्रोफाइल जो है बहुत बिल्कुल सेम है और इसका एक ही explanation है कि ये वास्ट जियोग्राफिक एक्सपेंसेस को एक्सपांसेस को ट्रैवल करते हैं। इसके पीछे कई कारण हैं। अगर हम इस dragonfly की बॉडी को देखें तो इनमें कुछ ऐसे एडेप्टेशंस हुए हैं जिनके कारण, जैसे कि हम हम इनके विंग्स को देखें तो इनके विंग्स में हमको सरफेस एरिया बहुत ज़्यादा देखने मिलता है, जो कि इनको मदद करता है हवा में उड़ने में, ग्लाइड करने में। तो ज़्यादातर समय जो है जब ये उड़ रहे होते हैं तो ये हवा का सहारा लेकर के सिर्फ हवा ही इनको कैरी करती है, उठा लेती है, इनमें इनको एनर्जी खर्चनी नहीं पड़ती। तो एक बार ये अपने पंख को स्ट्रोक करेंगे, दो बार स्ट्रोक करेंगे, तीन बार स्ट्रोक करेंगे और फिर ये ग्लाइड करते रहेंगे बहुत समय तक, घंटों तक, दिनों तक ये बिना फड़ पंख फड़फड़ाए उड़ सकते हैं। तो इससे बहुत कम एनर्जी इनकी खर्च होती है और ये इतना ज़्यादा लॉन्ग डिस्टेंस ट्रैवल कर सकते हैं। और एक dragonflies पहले भी इनको ऑब्जर्व किया जा चुका है कि किस तरीके से ये इंडियन ओशन को क्रॉस करके अफ्रीका जाते हैं। जब India में ड्राई सीज़न चल रहा होता है तो ये मॉइस्ट सीज़न को जो कि अफ्रीका में है वहाँ पर जा, जाने के लिए हर साल ट्रैवल माइग्रेशन करते हैं। तो ये पहले ही ऑब्जर्व किया जा चुका है। तो कोस्टल एरियाज की जैसे सिटीज़ है, जैसे कि मुंबई में और मैंगलोर में बहुत सारी कोस्टल सिटीज़ है India में, वहाँ पर आपको ये चतुर नाम का जो इंसेक्ट है dragonfly, ये आपको अपने सर पर सितंबर एंड और अक्टूबर में देखने मिल जाता है। इसका यही कारण है कि ये माइग्रेशन में आ, आ, है और बहुत लंबी दूरी तय करने वाले हैं। तो अगर आपको ये dragonflies मिले तो आप भी इनको लक विश कर दी, विश कीजिएगा इनकी एक लॉन्ग जर्नी के लिए, इनकी लंबी यात्रा के लिए। तो ये जो मेल ड्रैगन हमको मिला है, जो मैंने अब मैं आपको दिखा रहा हूँ वीडियो में, ये फीमेल से बहुत ज़्यादा अलग होता है। साइज़ में, कलर में इनमें डिफरेंस हमको देखने मिलता है। मेल जो है बहुत ज़्यादा, मेल की विंग स्पैन जो है थोड़ी डार्कर होती है कंपेयर टू फीमेल, और फीमेल बॉडी थोड़ी ज़्यादा बड़ी होती है।
इसका जो कॉमन नाम मैंने आपको बताया, इसका कॉमन नाम है वॉन्डरिंग ग्लाइडर। इसका नाम क्यों पड़ा आप खुद ही समझ सकते हैं, क्योंकि ये पूरी दुनिया में ग्लाइड करते रहता है और वॉन्डरिंग वॉन्डरिंग करता रहता है। इसका बाइनोमियल नेम जो है वो है पेंटाला स्पीसीज, पेंटाला फ्लेवेसेंस। अगर हम इसकी साइंटिफिक क्लासिफिकेशन करें तो किंगडम एनिमेलिया, तो इस तरीके का कुछ इसका साइंटिफिक क्लासिफिकेशन हम कर सकते हैं। ये जो स्पीसीज है पेंटाला फ्लेवेसेंस, इसका एक बहुत ही ज़्यादा वाइड डिस्ट्रीब्यूशन है, दुनिया भर में ये पाई जाती है, दुनिया भर के हर एक कॉन्टिनेंट में एक्सेप्ट एंटार्क्टिका। और इस स्पीसीज़ का नाम अगर आप देखें फ्लेवेसेंस, तो ये रेफ़र करता है इसके येलोइश या गोल्डन कलरेशन को, ख़ासतौर पर आप फीमेल में वो ज़्यादा देखोगे। और जिसका कॉमन नाम है वॉन्डरिंग ग्लाइडर, ये इसकी प्रोपेंसिटी को दर्शाता है कि किस तरीके से लॉन्ग डिस्टेंस माइग्रेशन करते रहते हैं। Pantala flavescens एक स्ट्रॉन्ग और सस्टेन्ड फ्लाइट के लिए जाने जाते हैं और इनकी जो फ्लाई होती है ये घंटों तक, दिनों तक फ्लाई कर सकते हैं बिना लैंड करे ज़मीन पर। और माइग्रेशन हाई एल्टीट्यूड पर ये करना पसंद करते हैं ताकि ये विंड के जो करंट्स है उसका इस्तेमाल कर सके। और ये जैसा कि हम जानते ही हैं, ड्रैगन फ्लाइज स्किल्ड प्रेडेटर्स होते हैं, छोटे insects को खाते हैं जैसे कि मस्कीटोज़, जो कि हमारे लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। तो बेनिफिशियल इंसेक्ट है हमारे लिए और इनके क्रूशल रोल है मस्कीटोज़ जैसे डिजीज़ वेक्टर्स की स्पीसीज़ को कंट्रोल में रखने के लिए। और ख़ुद भी ये फूड सोर्स होते हैं दूसरे बर्ड्स के लिए, लार्जर प्रेडेटर्स के लिए। तो इनका इकोलॉजी में एक बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंस है और इनको बचाना हमारी ज़िम्मेदारी।